नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं Gangaram और आज हम चर्चा करेंगे यदि कोई रत्न अपने मूल स्वरूप से हटकर जो उसका रंग शास्त्रों में बताया गया है थोड़ा सा दूसरे रंग में है, तो क्या वह आपको फायदा करेगा? क्या वहां पर आपके पैसे कामयाब होंगे या आपको उसका भारी नुकसान होगा? जैसे नीलम को मूलतः नीले रंग का बताया जाता है, चाहे गाढ़ा नीला हो या हल्का नीला हो, लेकिन कुछ लोग बोलते हैं कि सफ़ेद नीलम, कुछ लोग बोलते हैं खूनी नीलम, कुछ लोग बोलते हैं गुलाबी नीलम, माणिक को लाल, कुछ लोग बोलते हैं सफ़ेद मूंगा, जबकि मूंगे का मूल स्वरूप गाढ़े लाल रंग का। तो यदि कोई रत्न अपने मूल रंग से थोड़ा बहुत दाएं या बाएं है एक आध पॉइंट, तो क्या आपको वह रत्न खरीदना चाहिए? क्या आपको उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए? धर्मशास्त्र क्या कहते हैं? क्योंकि ratno ki jankari है वह हिंदू धर्मशास्त्रों के आधार पर ही लोग ज्योतिष दिखाकर, जन्मपत्री दिखाकर अपने फायदे के लिए रत्न पहनते हैं। और शास्त्र अगर किसी बात को मना करता है तो निश्चित रूप से उसका नुकसान। पूरी जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त समस्याओं के समाधान के लिए और बहुत अच्छी श्रेणी के गवर्नमेंट लैब सर्टिफाइड rashi ratan खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, मेरा व्हाट्सएप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, अविलंब विषय को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, धर्मशास्त्रों में नीलम का रंग नीला बताया गया है। इसमें कई प्रकार के नीलम का वर्णन मिलता है, गाढ़ा, हल्का, इंद्रनील वगैरह, मोती सफ़ेद, मूंगा लाल, पन्ना हरा, पुखराज पीला। शुक्र के लिए फायर ओपल या डायमंड, उसका चमकीला कलर बताया गया है। गौमूत्र के जैसा गोमेद और केतु का लहसुन। दोस्तों, कोई भी रत्न जैसे नीलम है, अगर अपने मूल स्वभाव से थोड़ा सा हटा हुआ है, नीलम को नीला होना चाहिए, वह हल्का सफ़ेद है, हल्का पीलापन है उसमें, हल्का गुलाबीपन है, तो वह आपको भयंकर तरीके से नुकसान कर सकता है। इसी प्रकार कोई भी रत्न यदि अपनी, जो हमारे धर्मशास्त्रों में उनके रंग बताए गए हैं, उससे दाएं या बाएं जा रहा है उसका रंग, तो वह धारणकर्ता का बड़े भारी तरीके से नुकसान कर सकता है क्या करेगा। इसीलिए आप ज्योतिष दिखाकर, जन्मपत्री दिखाकर रत्न का चयन करते समय उस रत्न आपका एक तो दो रंगा नहीं होना चाहिए, इसका खास ध्यान रखें। वन कलर में पूरा स्टोन होना चाहिए, कहीं से गाढ़ा, कहीं से हल्का, कहीं से फीका, कुछ दाग धब्बे नहीं, क्लियर वन कलर में आपका स्टोन होना चाहिए। और दोस्तों, जिस रत्न का जो मूल स्वरूप है, जिस ग्रह का जो रंग है, उस रंग का रत्न ही आपको लाभ करेगा। उसमें साइड में गया हुआ कलर, आउट कलर आपको दिक्कत कर सकता है, मेरा मानना है तो है करेगा।
तो बहुत छोटी सी जानकारी थी आज, लेकिन बहुत शानदार जानकारी है और मैं कामना करता हूँ आपको ज़रूर मेरी बात अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब माय चैनल. मिलते रहेंगे ऐसी ही छोटी छोटी पर बेहद शानदार जानकारियों के साथ भविष्य में भी, वो भी मुस्कुराते हुए ऐसे। तब तक के लिए नमस्कार।